हेलो बच्चों यह वीडियो आपके साइंस के चेप्टर नंबर 3 फाइबर टू फ्रेबर की नेक्स्ट वीडियो हैं इससे पहले की वीडियो में आपको मैंने बताया था प्रोसेसिंग फाइबर इंटो ओल की कैसे प्रोसेसिंग की जाती है फाइबर को उल बनाने में, जिसमें कि मैंने आपको सबसे फर्ष्ट स्टेप जो थी उसके बारिम बताया था जो था कि शेरिंग, यानि कि जो शेप थे उसके हेर को कैसे उसके बॉड़ी पे से उतारा जाता है और फिर उसे अलग करके रखा जाता है, तो ये जो हेर की जो में पाए जाते हैं अब हम इसी का जो second step है उसके बारे में पढ़ेंगे तो आपका second step देखे क्या है the shared skin with hair is thoroughly washed in tank to remove grease dust and dirt this is called scoring nowadays scoring is done by machine तो scoring आप देख रहे हो कि यहां पर लिखा है कि washed किया जाता है तो जो hair cutting के बाद जो hairs मिलते हैं उनको क्या कियाता है बहुत अच्छे से washed किया जाता है तो क्योंकि उनमें जो grease होते हैं जो dust होती है जो dirt होती है कुझे जो जुम साफ रखते हैं पर वह अपने बॉडी, इतना साफ यह कोसा साफ करेगा। जिसके विज़े से साफा हैं, तो काफी गंंदे हो जाते हैं, यहां पर आप देख सकते हो कि scoring in tank यहां पर दो आदमी मिलके एक बड़े से tank में क्या कर रहे हैं जो यहां पर sharing के बाद यह जो hairs मिले हैं इनको क्या किया जा रहा है इस tank में साफ किया जा रहा है उनके dust को निकाला जा रहा है अब हमारा जो step है नेक्स्ट थर्ड चेप है आफ्टर स्कॉरिंग शॉर्टिंग इस डन दा है इसके इसके बाद इनको छाटा जाता है शॉर्टिंग मतलब क्या होता है कि छाटना ठीक तो अब क्या होता है कि एक साथ तो जब शिप की हेर निकाले जाते हैं तो हर एक शिप में अलग अलग वालिटी जो होती हैं उनके फाइबर्स जो होते हैं वह अलग अलग टेक्च्चर के होती है तो उस टेक्चर को पहचानके उनको अलग-अलग सेपरेट रखना ही कहलाता है आपका शॉर्टिंग तो इस इस दो से स्टेट करते हैं यहां पर है इसके बाद हमारा जो इस्टैप है नेक्स्ट वह फूर्थ स्टैप था स्मॉल फ्लफी फाइबर्स कॉल्ड बुर्स और पिक्ट आउट फ्रॉम दा है तो अब इसमें जो छूटी-छूटे फ्लफी टाइब के फाइबर्स होते हैं जै कि और जो हेर होते हैं उन्साइब के गुले बन जाते हैं उनको क्या किया दा है कि छाटके अलग कर दिया जाता है देस आज आर्द सेमं बंज विच इसमटाइम से अपेरस अउन यर स्वएटर ठेक इसमें क्या होता है जो भी एक जासे फाइबर होते हैं जो इसके बाद देखे, the fibers are scored again and dried, this is the wood ready to be drawn into fibers. तो अब क्या होता है, कि जो भी छटाई हो जाती है, जो छोटी-छोटी hairs अलग कर लिए जाते हैं, उनको वापस फिर से, उनको साफ बगेरा किया जाता है, सुखाया जाता है, और उसके बाद पिर क्या करते है, इन से अब क्या बनता है फाइबर बनता है अभी यहां फे फाइबर बनने का प्रोसेस चलेगा है हमारा जो अब नेक्स्ट फिफ्ट श्टेप है वो क्या है तब फाइबर्स कैन बी डाइड इन वेरियस कलर से अज़ने फ्लीस आफ सिप अब ग्रट क्या है तो यहां पर हमारा शेप और गोट का जो फ्लीस यानि कि आप हमेसे जैद रेका कर फ्लीस माने हेर तो ज्ट जो हेर है वह ज्यादतर क्या होगा ब्लैक ब्राउण या वाइट होगा तो अब हम इनी तीन कलर के तो तो उसके लिए क्या कियाता है इन को कलर के आता है इनको डाय किया आता है डिफरेंट कलर में जिससे कि हमें अलग-अलग कलर के कपड़े जो फाइबर बनाने हैं वह मिल सके नेक्स्ट है हमारा 6 step the fibers are straight and rolled into yarn तो अब क्या करते हैं कि हम जो fibers मिलें उनको सीधा करते हैं फिर उनको roll करते हैं किसमें yarn में अब जो हमारा जो fiber था अब वो किसमें convert हो जाएगा यान में यहानि कि जो एक ठागा होता है उसमें convert हो जाएगा the longer fibers are made into wool for sweaters and the shorter fibers are spun and woven into woolen cloths तो यहाँ पर क्या किया जाता है जो लंबे thread होते हैं उनसे क्या बना जाता है उनसे बनता है हमारा sweater जो short होते हैं उनसे other cloths बनते हैं जो woolen cloths होते हैं वो छोटे वाले short fiber से बनते हैं यहाँ पर आप सारे pictures देख सकते हैं शेरिंग कि जा रही है उसके बाद स्कॉरिंग कि जा रही है फिर उसके बाद स्कॉरिंग जो है अभी machine आथी है जो साफ सफाई होती है वह machine के द्वरा भी कार जाता है उसके बाद rolling इंटू यान अब इसको क्या गयता है thread को इंटे रूपमें रोल कियाता है बड़े-बड़े रोल से इनके बनाए जाते हैं तो यहां पर देखिए दा प्रोसेसिंग और फैबर इंटोल कैन बेरेप्रेजेंटेड एस फॉलो तो यह एक पूरा एक जो स्टेप है वह इस तरह से आप याद कर सकते हो कि कैसे शेरिंग होती है स्कॉरिंग होती है शार्टिंग होती है उसके बाद उसको टाई किया जाता है फिर उसके बाद उसकी रोलिंग की जाती है तो यह स्टेप अगर आपको याद होगा तो आप अगर उसमें पूछ लिया कि कैसे प्रोसेसिंग होती है कुश्चन आ गया कि कैसे प्रोसेसिंग की जो भी काम काज होता है उसे कहते हम occupation और हजार माने कि उससे क्या हमें नुकसान पहुचता है तो उसे हम कहते हैं अब यहां देखिए एक जो लोग होते हैं उनका कंट्री के लोगों का एक बहुती इनकी जीवी का जो है वह इसी पे चलती लाइव होट इनकी उसी पे चलती है बट शोटरिस जॉब इस रिस्की एंड सम्टेंज देट इन्फेक्टेड बाई पैक्टिरियम एंथ्रेक्स तो अब यहां देखिए एंथ्रेक्स नाम आया है तो एंथ्रेक्स को मैंने आपको इससे पहले की चैप्टर सेकंड चैप्टर में भी बढ़ाया था कि जो एंथ इस होते हैं तो अगर मालीजे की शिप को या गोट को जिस पी अनिमल से आप उल्प्राप्त कर रहे हो अगर वह इस इन्फेक्शन से जो की बैक्टिरियम के द्वारा होता है उसके द्वारा अगर इंफेक्टेड है और वहां पे जो भी लोग काम कर रहे हैं जब उसके करती है जो बलड के अंदर इंफेक्शन केयाट करती है कोड़ शौटर्स डीजीज शच रिसक फेजट बाइ वरकर्स इन है एनी इंडेस्ट्री और कॉर्ड ऐक्यूपेशनल है तो अब जहां पे भी इस तरह की काम होते हैं वहां पे जो वरकर्स होते हैं जो काम करतें पूछ रहा है करें शहां को सबिक्ड़ आपको कुई ऐसमेर का के गड़ा रीजुनितलयर कंशिता है फो URL we see this पूछ पूछ केला है मिग्व Hour Att commitment दिए musimy अचिता है और yapıl Pen Okay क्योंकि जो हमारे बालों की जड़े होती है वो हमारे कहां इसकल से जुड़ी होती है और वहां पर क्या होता है ब्लड सर्कुलेशन होता है तो वहां पर हमें पेन होता है लेकिन जो हमारा हेर का जो इन पॉइंट होता है वहां पर कोई भी ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है एक तरह की डेड हो चुकी होती है इसलिए जब उसको कट करते हैं तो हमें कोई भी पेन नहीं होती है अब बुजो का दूसरा क्वेश्चन बुजो इस वंडरिंग वाई तो एक और कुश्चन है कि जो कोटन की जो एक्रमाएं गलव में रखते हैं जोिए इसकि ये मैंने आपको पहले बशाता था क्या है रुटी है कि air branch Conductor होते हैं और उसको क्या करते हैं काफे टाइं तक trap करके रख सकते हैं इसी तरह स्वेयर होता है जब सपवायर पयांते हैं तो वह क्या करते हैं कि वह हमारे body and sweater के भीच में air उस भीच में ब्रद रखती है और वह हमें क्या करती है गरम में जोता में है घर्म रखती है उसका क्या होती है कि ठंड नहीं लगते हैं कि शहीं सबैद होते हैं साथे मिइंटर चानल डाव फैंब की सब्सक्थ शेक्रावबन होता है कि बिए जुट के पर रजिए श्द नहीं आपने Günा ममें दो खेंगर के वह ठोलिवीन साथ समय कोनजव म सिल्क फाइबर बनाते हैं तो अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे जो सिल्क फाइबर होते हैं उनको कैसे बनाते हैं उनकी पूरी כल होती है तो इसके बारे में देखते हैं तो इस तरह से जो सिल्क वाम से जो सिल्क प्राप्त किया जाता है वो कहलाता है सेरी कल्चर यह बहुत important question है कि हमें सब पूसता है तो इसलिए इसका यहां से आप लिख सकते हैं तो आपको अगर याद रखना हो तो इसके लिए आप याद रख सकते हो सिल्क से सेरी कल्चर next day find out your mother and grandmother the kind of silk सारी they have listed the kind of silk तो आप अपने ममने या आपकी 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 जो ग्रैंड मदर हो उनसे आप पूस सकते हो कि उनके पास अगर सिल्क सारी हो तो या कपड़े हो तो उसका आप एक लिष्ट बना सकते हो अलग-अलग टाइप के silks की before we discuss the process of obtaining silk it is necessary to know the interesting life history of the silk moth तो silk कैसे process किया जाता है कैसे उस silk से fiber बनाए जाता है वो जो एक process है उसको जाने से पहले हम क्या पहले जान लेते हैं life history of the silk moth तो silk moth सबसे पहले उसकी पूरी एक process है वो क्या है उसके बारे में discuss करेंगे then हम जो silk प्राप्त होता है उसके बाद उससे कैसे fabrics बनते हैं उसके बारे में discuss करेंगे तो life history of silk moth यह हमारी हम next video में discuss करेंगे आज मैंने आपको सिर्फ अभी silk के बारे में बताया है और जो भी उल बन्नी की जो एक processing थी उसके बारे में बताया जिसमें की पूरी छे step involved थे I hope आपको यह topic भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा if you have any doubt you comment in my comment section और हाँ फिर से चलते चलते like करना और comment करना ना भूले झालते चलते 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 बारे में